आज की वीडियो bearings का एक स्पेशल टाइप लेके आई है, तो वीडियो बड़ी कमाल की होने वाली है, स्किप नहीं करना, पूरी देखना है तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technicalshadabsir में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज का जो bearings है मेरा वो एक स्पेशल टाइप है और इसको मैं कह सकता हूं needle rolling bearing. Needle rolling bearing का एक स्पेशल टाइप आता है, उसका एग्जांपल बताता हूं, बड़े आसानी से समझ में आएगा। देखिएगा स्क्रीन पर मैंने एक bearing लिखा है, bearing पैंतीस उन्नीस स्लैश ग्यारह बीस या डिवाइड बाय ग्यारह बीस। इस तरह का bearing पहले कहीं लिखा हुआ आपने अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा, गूगल पे सर्च कीजिएगा इस bearing नंबर को, आसानी से मिल जाएगा। इसके बारे में समझते हैं ये bearing कहां पर यूज होता है, क्यों इस तरह दिया है और इसका बोर क्या है, क्या इसमें स्पेशल है। देखिए मैं बता दूं, ये एक Needle टाइप का bearings होता है। तो पहले लिख देता हूं, ये मेरा जो bearings होता है नीडल रोलिंग bearings होता है। ये आता है मेरा Needle, यानी कि Needle टाइप में ये bearings आता है। और ये यूज कहां होता है, JCB, hydra, tractor, mixture machine, यानी कि कुछ स्पेशल केसेस में ये यूज होता है और स्पेशल जगह पर यूज होता है। और क्यों रखा गया है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इसकी बोर के हिसाब से इसकी ओडी बहुत कम ली जाती है। यानी कि दूसरे bearings में क्या हो रहा है कि जो बोर है उससे डबल के आसपास मेरा ओडी जाता है, लेकिन इन bearings में मेरा ओडी bearings की आईडी यानी कि बोर के आसपास ही जाता है। और जो थिकनेस होती है वो दूसरे bearings में बोर से बहुत कम होती है, यानी कि बोर अगर 100 एम एम का है तो मेरी जो चौड़ाई होगी उसकी विड्थ हो जाएगी वो मेरी 20-25 एम एम के आसपास आएगी। लेकिन इसमें bearings में क्या हो रहा है कि इसकी चौड़ाई बोर के आसपास तक जाती है। ये एक स्पेशल केसेस bearings आता है। अब इसमें क्या खास बात है, ये जो इसके बाद में नंबर्स लिखा है यानी कि 1120, इसका क्या मतलब हो जाता है, ये इसका बोर हो जाता है bearing का, यानी कि इस bearing का बोर मेरा हो जाएगा 1120। इसकी आईडी ये एमएम में आएगी, ये भी याद रखेंगे ये एमएम में आएगी। चलिए एक एग्जांपल और दिखाता हूं। ये मेरा bearing है 7943 और डिवाइड करके लिखा है या ऑब्लिक 25। अब इसमें 25 क्या है, इसी तरह से ये इसका बोर हो जाएगा और ये आएगा मेरा एमएम में। अब ये देखिएगा Needle bearing का एक फोटो दिखाता हूं स्क्रीन पर, ये देख लीजिएगा कि इसका बोर, इस नंबर का बोर मेरा 25 आ रहा है और इसकी जो ओडी है यानी कि आईडी के आसपास आ रही है, यानी कि 32 एमएम आ रही है, बिल्कुल पास में है। और इसकी चौड़ाई यानी कि विड्थ मेरी आ रही है 25 एमएम, यानी कि जितना बोर है उतनी ही मेरी विड्थ आ रही है, यानी कि ये एक स्पेशल टाइप bearing है। इस तरह से और भी bearings एग्जांपल आ सकते हैं, यानी कि डिवाइड में स्लैश करके जो bearings आए होंगे उनका मतलब होगा कि स्लैश के बाद में जो नंबर लिखा है वो उसका बोर है। एक स्पेशल टाइप bearings होते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जानकारी अगर थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइए अगर कोई भी डाउट हो, और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टाइम फिर मिलता है, तब तक के लिए।